घर में विंडोज़ लगाने से पहले ये वीडियो देख लेना। इस वीडियो के बाद आपको पता चलेगा कि window अच्छी कौन सी आपके घर के लिए, जो घर को लग्जरी लुक भी दे, सस्ती भी हो, लाइफ भी उसकी अच्छी हो। ये वीडियो देख लो, पैसे भी बचेंगे, अच्छा मटेरियल भी घर में लगेगा। तो सबसे पहली चीज, चार चीजों पे हमारा डिपेंड होता है window. एक तो उसका साइज क्या रखना है हमें, डिजाइन क्या रहेगा कि वो अच्छा लगे, सस्ता भी हो, मटेरियल कौन सा जो सस्ता भी हो, तो दिमाग भी नहीं लगे और बेस्ट भी हो। छः सात ऑप्शन आपको दूंगा और कलर क्या रखें कि लग्जरी लुक आए। तो पहले बात करते हैं साइज की। तो हमेशा जब भी आपको अपने रूम की window रखनी है या घर में window रखनी है, तो अगर छोटा रूम है आपको उसको बड़ा दिखाना है, जहां एक लग्जरी लुक अपने रूम को या घर को देना है, तो window के साइज हमेशा बड़े रखना। बड़े साइज जो रहते हैं वो एक आ, देखो जितनी ज़्यादा लाइट घर में आएगी उतना ज़्यादा घर बड़ा दिखता है, लग्जरी दिखता है। तो आपको window के साइज बड़े रखने, छः बाई चार का आप रख सकते हो, सात बाई पाँच का आप रख सकते हो। तो इनमें से चूज कर लो, चार बाई चार, छः बाई चार, सात बाई पाँच, इनमें से चूज कर लो। आपका रूम जिस हिसाब से होगा उस हिसाब से window का साइज रखिए। और जब भी window का साइज आपको रखना है तो उसको इस तरीके से रखना है कि आपकी जो बीच की खिड़की होंगी, मतलब ऐसे नहीं देने की जैसे ये सामने आप देख रहे हो छोटी छोटी चार दे दी, ऐसे नहीं करना। बीच वाली जो window रहेगी उसको बड़ा रख दो। बड़ा रखोगे तो व्यू काफी अच्छा मिलेगा, लाइट भी अच्छी आती है। साइड वाली दो window जो होंगी उनको छोटा रख दो, मतलब वो आपकी होगी डेढ़ फीट बाई डेढ़ फीट की, जो बीच वाली जो जगह बचेगी ज्यादा उसमें वो छोड़ दो, लगा लो ढाई फीट या तीन फीट, ढाई फीट बोलूंगा, 2.5 टू 2.6 रखो, खुलने में भी इजी होगा और देखने में भी काफी अच्छी लुक वो देती है। सबसे ज्यादा गलती लोग करते हैं जब डिजाइन की बारी आती है window के, तो डिजाइन पे कोई ध्यान नहीं देते हैं। जो मिस्त्री बोलेगा, जो दुकानदार बनाता है वही ले आते हैं। तो जो आपको डिजाइन रखना है बिल्कुल सिंपल रखो। इस समय सिंपल डिजाइन ही ट्रेंडिंग में है, लग्जरी लुक आपको देते हैं। सामने कुछ डिजाइन भी आप देख रहे हो। मेरा जो इस समय मैं बोलूंगा, आपको सुजेस्ट करूंगा, ये सिंपल जो डिजाइन है, वर्टिकल एक डंडी आ रही है, बाकी ये हॉरिजॉन्टल लाइन उसमें रहेंगी, तो ये बहुत अच्छा दिखता है। आप देखना जो भी रेस्टोरेंट होगा या कोई कैफे होगा उसमें ये डिजाइन आपको दिखेगा। ये window में डिजाइन बनाओगे बहुत अच्छी लुक देता है। अभी हमें एक ध्यान और देना पड़ता है जब हम डिजाइन करते हैं window को, तो हमें ग्रिल पे डिजाइन ध्यान देना पड़ता है। इंडिया में चोरियां बहुत ज़्यादा होती हैं, तो सिक्योरिटी पर्पस के लिए हमें जो ग्रिल होती है उस पर ध्यान देना पड़ता है। ऐसे तो ग्रिल अगर जितनी ज़्यादा कम हो उतना ज़्यादा सुंदर दिखता है। पजल्ड ग्रिल जो रहती है, जैसे सामने ग्रिल देख रहे हो, मतलब डिज़ाइन और ग्रिल मिक्स जब हो जाती है बहुत गंदा दिखता है। और इंडिया में मोस्टली घर ऐसे ही होंगे कि ऐसा गंदापन वहाँ दिखता है कि ग्रिल भी इतनी ज़्यादा पजल्ड है और उसका बाहर का डिज़ाइन भी इतना ज़्यादा पजल्ड है, तो वो अच्छा नहीं दिखता है। तो पॉसिबल रखो क्योंकि हमें सिक्योरिटी को भी साथ लेके चलना है कि हम ज़्यादा कम भी नहीं कर सकते ग्रिल, ज़्यादा कम की तो चोर घुस जाएगा वहाँ से। तो ग्रिल हमें क्या करनी है, वर्टिकल ज़्यादा यूज़ करना है। जितना ज़्यादा वर्टिकल रखोगे खिड़की बड़ी दिखती है, रूम बड़ा दिखता है और देखने में भी अच्छे लगते हैं। तो वर्टिकल डिज़ाइन रखो, बीच में थोड़ा बहुत हॉरिजॉन्टल दे दो कि उसको सपोर्ट रहे, आपकी ग्रिल टूटे नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, पजल्ड कभी भी आपको ग्रिल नहीं करना है और डिज़ाइन जितना ज़्यादा सिंपल हो उतना अच्छा है और window जितनी ज़्यादा बड़ी हो उतनी, मतलब छोटी हम 18 इंच से छोटी window नहीं कर सकते, वो बहुत ख़राब दिखती है डिज़ाइन पर्पज से। 18 इंच से बड़ी रखो और ढाई फीट तक आप बीच वाला रखो, बाकी साइड में छोटी छोटी रख दो। ये हो गया। मटेरियल पे आके हम लोग अटक जाते हैं सब, क्योंकि ऑप्शन हो गए हैं बहुत ज़्यादा। पहला ऑप्शन क्या है, लकड़ी की खिड़की, window, जो wooden window. तो wooden window का ट्रेंड बहुत है, सालों से चल रही है और लोग अभी भी फॉलो कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। वुडन वुडन के साथ जा सकते हो, लेकिन थोड़ी कॉस्टली है। इसमें कलर ऑप्शन आपको काफ़ी मिल जाते हैं कि आप कोई भी पेंट इस पे करवा सकते हो, तो कलर ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो वुड कॉस्टली एक है, टर्माइट से उसको दिक्कत है और साथ में लाइफ थोड़ी कम है, लेकिन कलर ऑप्शन काफ़ी मिलते हैं। अगला ऑप्शन हो जाता है हमारे पास यूपीवीसी। यूपीवीसी में आपको भी कलर ऑप्शन बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे, लेकिन उनको उतनी स्ट्रांग नहीं रहती वो, हवा से एक दो बार हवा से वो लगी टूट गई। तो यूपीवीसी सस्ती भी है लेकिन उसकी लाइफ कम है और कलर ऑप्शन ज़्यादा है। ये वुड और यूपीवीसी का कब समझ आ गया। फिर आती है Aluminium. Aluminium में भी कलर ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे, लेकिन यूपीवीसी से थोड़ी कॉस्टली रहती है। अगर हम इसकी लाइफ की बात करें, लाइफ काफ़ी ज़्यादा है, थोड़ी बहुत स्ट्रॉन्ग भी है, तो आप एक ऑप्शन अपने घर में Aluminium window को दे सकते हो। ये तीन ऑप्शन हो गए। चौथा ऑप्शन आपके पास आता है japani चौखट। japani चौखट इस समय बहुत ट्रेंडिंग में है, सस्ती भी है, उसमें भी आप जितने कलर चाहिए उतने कलर आपको मिल जाएंगे, लाइफ भी बहुत अच्छी है, टर्माइट से भी कोई दिक्कत नहीं है। तो japani चौखट इस समय लोग बहुत लगा रहे हैं। तो जो एमएस के शीट रहती है उसकी ये चौखट बनती है, तो सीएनसी मशीन में बनाया जाता है, कटिंग की जाती है, तो इसको japani चौखट का नाम दिया गया है। जापान में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती थी, तो इंडिया में यूज़ की जा रही है। तो एक ऑप्शन आप japani चौखट को रख सकते हो, सस्ता भी है, लाइफ लाइन मतलब सब कुछ japani चौखट में मिल जाता है, सस्ता, लाइफ, सब कुछ। फिर एक आता है जो टाटा प्रवेश के विंडोज़ आते हैं, एमएस के विंडोज़, तो वो भी ले सकते हो, वो भी एक सस्ता ऑप्शन है। मतलब पांच छह ऑप्शन है। अगर मैं किसी को अगर सुजेस्ट करूं अपने से तो उसको Aluminium या japani चौखट में जाओ तो एक अच्छी window आपकी तैयार हो जाएगी जिसकी लाइफ भी है, कोई दिक्कत उसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बजट का कोई इशू नहीं है तो टाटा प्रवेश की विंडोज़ जो है उनका मुकाबला कोई नहीं है। टाटा प्रवेश की window में एक नई नई टेक्नोलॉजीज हैं, लाइफ अच्छी है, सेफ्टी अच्छी है, लेकिन थोड़ी बहुत कॉस्टली है, कॉस्टली बहुत ज़्यादा है, वो पच्चीस तीस हज़ार रुपये की window आती है चार बाई चार की। अगर बजट का इशू नहीं है टाटा प्रवेश के साथ जा सकते हो। अगला ऑप्शन, आप अगली चीज़ हमें चूज करनी पड़ती है कलर। कलर्स में लोग बहुत कंजूसी करते हैं। मोस्टली लोग क्या करते हैं, ब्राउन कलर, वुडन कलर, इसी कलर में जा रहे हैं। ये देख देख के लोग पक गए हैं। आपका कोई यूनिक नहीं दिखेगा, आपका डिजाइन भी नहीं दिखेगा अगर आपने वुडन कलर की है।
लेकिन आपके पास इस समय ऑप्शन है व्हाइट कलर के साथ जाओ, बहुत सुंदर दिखती है व्हाइट कलर की विंडोज आप जैसे सामने देख रहे हो। एक अगर आपको रिच फील देंगी, अगर आप व्हाइट कलर का window रखते हो, एक रिच फील भी मिलेगी और यूनिक भी हो जाएगा। सब आपकी विंडोज देखेंगे आके। अगर आपने ये पैटर्न सिंपल पैटर्न रखा होगा बहुत अच्छा दिखता है। ब्लैक के साथ भी जा सकते हो, ब्लैक भी बहुत निखर के आता है। फिर आता है वुडन, वुडन भी बहुत अच्छा दिखता है। अगर जो डार्क शेड रहती है उस डार्क शेड के साथ मत जाना, लाइट शेड में जाओ तो वो बहुत अच्छा लगता है। पीयू पेंट आप करवा सकते हो, एनएमएल करवा सकते हो। तो व्हाइट, ब्लैक, ब्राउन इन तीनों में से कोई भी चूज कर लो तो आपकी window एक रिच लुक उसमें निकल के आएगा। Aluminium window लगाने का वो हम निकाल लेते हैं। देखो इससे रेट का आपको आइडिया लग जाएगा, आपके एरिया में भी लगभग यही रेट चल रहा होगा, दस बीस रुपए आगे पीछे होगा। बस आपको क्वालिटी देखनी होती है, रेट दस बीस रुपए ज्यादा देना पड़े दे दो, लेकिन क्वालिटी देख लो। तो थ्री डोर की मैं बात कर रहा हूं जिसमें नेट भी आता है, शीशा भी आता है, और चार बाई चार की window रहेगी। ठीक है, मोस्टली लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं चार बाई चार की window ही करते हैं, और इसमें जो ग्लास यूज किया गया है वो किया गया है छह एम एम का, जो रेट मैं अभी आपको बताने वाला हूं। और फ्रेम भी काफी ज्यादा अच्छा है, ब्राउन कलर का फ्रेम है, फॉरेस्ट ग्राउंड जो रहता है ब्राउन। तो window हमारी है चार बाई चार की, आपकी जितने भी window हो पांच बाई पांच की, पांच बाई छह की, दोनों को मल्टीप्लाई कर लो। चार बाई चार को मल्टीप्लाई किया, सोलह स्क्वायर फीट आ गया हमारा। कितना? सोलह स्क्वायर फीट। फिर window आती है आयोनाइज्ड, जैसे मैंने कहा जो अच्छी क्वालिटी की आती है, जिसका कलर भी नहीं जाता है, कुछ इफेक्ट नहीं होता है, ना मेंटेनेंस की जरूरत है, तो उसका इस समय मार्केट में आपको मिल जाएगा तीन सौ पच्चीस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। तो जिसमें आपकी लेबर भी है, मटेरियल भी है, दोनों चीजें इसमें इंक्लूड है, कोई इसमें अलग से आपको कुछ नहीं देना है। तो सोलह स्क्वायर फीट के तो फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड रुपये हमारा उसका खर्चा आएगा। कितना? पांच हजार दो सौ रुपया हमारा उसमें आएगा मटेरियल प्लस लेबर। ठीक है, अगर लेबर इसमें से निकाल देते हो आप तो आपको ये दो सौ अस्सी नब्बे रुपए पर स्क्वायर फीट से भी दे देते हैं आपको, लेकिन मैं बोलूंगा विद लेबर लो, क्योंकि प्रॉपर से फिक्सिंग उसकी होती है। और पॉसिबल हो जब आप Aluminium की window लगवाओ, थोड़ी दिक्कत रहती है कि खर्चा बढ़ जाता है, लेकिन ग्रेनाइट जो रहता है window के चारों तरफ वो लगा लो, नहीं तो ना पैकेजिंग अच्छे से नहीं होती है, तो वो दिक्कत रहती है उसका निकलने की। तो ग्रेनाइट अगर लगाया होगा तो window आपकी दिखेगी भी अच्छी और लगेगी भी अच्छी, थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है उसमें। जो पाउडर कोटिंग आती है उसकी भी क्वालिटी खराब नहीं होती, लेकिन उससे थोड़ा कम रहता है। आयोनाइज्ड और पाउडर कोटिंग में थोड़ा डिफरेंस है, बनाने का तरीका है। इसमें जो पॉलिश पेंट किया जाता है वो सही मशीन टेक्नोलॉजी से किया जाता है, इसमें पाउडर कोटेड होता है, ये भी होता है, लेकिन थोड़ी क्वालिटी कम हो जाती है। तो अगर हम चार बाई चार की अगर पाउडर कोटेड लें तो सोलह स्क्वायर फीट आया था हमारा चार इंटू चार, तो दो सौ चालीस रुपया रेट मार्केट में चल रहा है। ये भी मटेरियल प्लस लेबर है, तो इसमें आपका अड़तीस सौ चालीस रुपया खर्चा आ जाता है। कितना? अड़तीस सौ चालीस। और यही अगर आप window चार बाई चार की आ, किसकी लगाने जाओगे, लकड़ी और एमएस का फ्रेम बना के तो आपको कितने की window पड़ेगी? डबल खर्चा पड़ता है इसमें, डबल खर्चा। दोस्तों अगर सोच रहे हो japani चौखाट जिसे बोलते हैं window फ्रेम लगवाने अपने घर में, तो उसमें टोटल खर्चा कितने पड़ने वाला है? पाँच बाई छः की ये खिड़की है, मतलब पाँच भी चौड़ी है और हाइट में छः फुट है। आपकी चार बाई चार की हो, तीन बाई तीन की, जो भी लगेगी आप इसकी हेल्प से आप निकाल लोगे। बीच में जो रॉड यूज हुई है, जो आप देख रहे हो एसएस की रॉड है, वो 304 ग्रेड यूज हुआ है। यहीं पे धोखाधड़ी हो जाती है। आपको जो दुकानदार वो बोलता है हाँ 202 या 304, उन, उसको मतलब आपको आइडिया नहीं होगा अगर 202 ग्रेड, ग्रेड क्या है, 304 ग्रेड क्या है, तो वो आपको 202 ग्रेड लगा के 304 के पैसे लगा देगा। तो आपको ये पहले चेक कर लेना है कि ये जो, ये जो ये है, ठीक है, ये सामने आप देख रहे हो जो ऐसी ऐसी लगी हुई है एसएस की स्ट्रिप, तो ये 304 ग्रेड लगाना है और उसको बोलना है अच्छी कंपनी का, जिंदल कंपनी का लगवा, कोई दिक्कत नहीं। एक ये चीज आपको बोलनी है। दूसरी चीज आपको क्या करनी होती है, दूसरी चीज आपको करनी है जो चुखाट लगानी है आपको, इसमें गोज आते हैं, इसमें आपको 16 गॉज भी मिलेगा, 18 गॉज भी मिलेगा और फिर 20 गॉज भी मिलेगा। तो जो मैं रेट बताऊंगा 18 का, 18 गॉज का लगाओ आप, कोई दिक्कत नहीं है। 16 का थोड़ा महंगा पड़ जाता है, 20 का सस्ता होता है। तो वो क्या करते हैं, 18 या 16 बोल के आपको 20 का लगवा सकते हैं। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना है कि आपको बोलना है 18 या 16 गॉज का लगाओ। जितना गॉज कम होता जाएगा उतनी इसकी थिकनेस मतलब मोटाई ज़्यादा होगी तो अच्छी क्वालिटी होगी, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको ये चेक कर लेना है। इसका केजी में भी रेट बनता है और रनिंग फीट में भी रेट बनता है। तो अभी हम थियोटिकल में आप जब अब लिख के आपको समझाऊंगा ना तो कोई भी निकाल लेगा कितना खर्चा पड़ने वाला है। देखो यही window मैंने आपको अभी दिखाई, पाँच बाई छः की window थी और ये जो ऊपर का पल्ला था ये दो फुट का था, यहाँ से लेके ये दो फुट का था, नीचे ये चार फुट का था। अभी इसको खर्चा कैसे पड़ता है, कैसे निकालना होता है, मैं आपको सिखाता हूं। सबसे पहले ये हमारा है पांच फुट, कितना है पांच फुट, वो हमने लिख दिया यहां, कितना पांच फुट आ गया हमारा। फिर ये जो है हमारा, ये कितना है छह फुट, ये हमने लिख दिया यहां छह फुट। ये हमारा कितना है पांच फुट ही होगा, यहां पांच फुट है, यहां भी पांच फुट होगा, ये हमने लिख दिया यहां पांच फुट। फिर ये कितना है हमारा टोटल छह फुट, छह फुट आ गया। अब बारी आती है अंदर के जो पल्ले रहते हैं ये वाले, इनको क्या किया जाता है, इनका डबल लिया जाता है। क्यों डबल लिया जाता है? ये बाहर वाले एक से, एक साइड से खाली रहते हैं बाहर वाले, क्योंकि ये तो हमें ब्रिक के अंदर कंक्रीट के अंदर डाल रहे हैं। लेकिन यहां क्या होता है, डबल होता है, ये इस साइड भी होगा और इस साइड भी होगा, तो इसलिए क्या लिया जाता है, इसको डबल लिया जाता है। तो ये कितना है हमारा दो फुट, दो प्लस दो कर दिया। जो अंदर वाली रहेंगे ना हमेशा, वो कितना लेना है आपको? दो दो, मतलब डबल लेना है उसका। तो दो फुट था, दो प्लस दो हो गया। ये वाला भी हमारा, ये कितना है हमारा टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक है चार फुट, टोटल छह था, दो फुट ऊपर का था, चार फुट नीचे का था। तो ये वाला भी हमें क्या लेना है, डबल लेना है, चार प्लस चार, ये ले लिए डबल, और ये वाला भी हमें डबल लेना पड़ेगा, चार प्लस चार, ठीक है। यहाँ तक हो गया चार प्लस चार, मतलब ये हमारा ये भी हो गया, ये वाला भी हो गया, ये वाला भी हो गया, ये वाला भी हो गया, ये रह गया, ये रह गया था पहले, ठीक है। ये भी ले लेना है, पांच प्लस पांच कितना हो गया, दस। तो टोटल हमारा हो गया फिफ्टी टू रनिंग फीट। कितना, इसको पूरे को कितना हो गया, fifty two rupee, fifty two running feet. अभी जो मार्केट में प्राइस चल रहा है इसको देखना अभी, ठीक है। ये प्राइस है, ये आपको पंचानवे रुपए भी मिलेगा, एक सौ दस रुपए भी मिलेगा, सौ रुपए भी मिलेगा, एक सौ पांच भी मिलेगा, आपकी लोकेशन के हिसाब से। मतलब पंचानवे रुपए से स्टार्ट हो जाता है। और उसमें चेक क्या करना है, जैसे मैंने कहा अठारह गॉज का ये मैंने रेट बताया आपको, अठारह गॉज कितना, अठारह गॉज का। सोलह गॉज अगर बोलेगा वो तो वो थोड़ा महंगा होगा, ठीक है। अगर बीस बोलेगा तो वो सस्ता होगा, वो महंगा आपको लगा रहा है, ये चीज ध्यान रखना। और फिर इसमें हमारा आया fifty two R F T, fifty two और आर एफ टी एक सौ पांच रुपए मैंने रेट पकड़ लिया, कितना, एक सौ पांच रुपए japani चौखट का। तो हमारा आ गया पांच हजार चार सौ साठ रुपए हमारा किसका, बाहर बाहर के जो फ्रेम है, ये जो फ्रेम है, मेन फ्रेम जो है, ये जो फ्रेम होता है, इसका खर्चा आ गया पांच हजार चार सौ साठ रुपए। फिर जो बीच में रॉड लगी है इनका भी खर्चा लेना पड़ेगा। ये जो लाल कलर की जहां जो आपने स्टील की देखी थी, ये आपको लगानी है जिंदल की तीन सौ चार ग्रेड, याद रखना कितना, तीन सौ चार ग्रेड। और इसको कैसे करना है कैलकुलेट, कितना लंबी कितनी है हमारी रॉड, वो है पांच फुट, सामने नीचे दिख रहा है, यहां से लेके यहां से अंदर भी होती है, इसके अंदर से लेके यहां तक पांच फुट पकड़ते हैं वो, पांच फुट। और टोटल कितनी है हमारी, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, आपको गिन लेनी है कितनी है, नौ है, पांच नौ पैंतालीस हो गया, मतलब पैंतालीस आर एफ टी हमारी रॉड लगी हुई है यहां से यहां, ये ये ठीक है। और साठ रुपए रेट है आपके में, हो सकता है क्या हुई हो, उसको बोला तीन सौ चार जिंदल लगानी है, मेरे को रेट बता, तो साठ रुपए यहां रेट हमारे चल रहा है, पैंतालीस इंटू साठ करेंगे सत्ताईस सौ रुपए की हमारी ये रॉड्स लगेंगी। कितनी, सत्ताईस सौ रुपए की रॉड लग गई, क्लियर। फिर जो कब्जे, ये कब्जे भी लगाने पड़ेंगे, यहाँ कब्जा होगा, यहाँ खिड़की के लिए कब्जा होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, डबल डबल पल्ले के दोनों साइड होंगे, तो मैं बारह पकड़ लेता हूँ, आप गिन लेना कब्जे कितने लगे हैं, उसको बारह कब्जे पकड़ ले, तीस रुपए का कब्जा मिल जाता है अच्छी क्वालिटी का, तो तीन सौ साठ रुपए हमारा कब्जे का खर्चा। तो टोटल अगर मैं करता हूं बाहर का फ्रेम, अंदर की रॉड और कब्जे, तो आठ हजार पांच सौ बीस रुपया हमारा खर्चा आता है किसका, इस window को बनाने का। आपका जो भी हो, पांच बाई छह की, चार बाई चार की।
उसका आप इसी तरीके से निकाल लेना, मतलब एक सौ पाँच रुपया रेट पकड़ना, जहाँ पता कर लेना। पता क्या करना होता है, तीन चार जगह पता कर लेना कि क्या रेट चल रहा है, गॉज पता करना है, क्वालिटी पता करनी है, फिर उसके हिसाब से आपको बनाने को दे देना है। आप किसी भी इसको पूरा आप करवा सकते हो, आपको यहाँ होल रखवाना है, ये रखवाना है, वो सब कुछ। यार एंटी टर्माइट है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, कोई इसको इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है। लकड़ी की दिक्कत रहती है या जो एम एस की करते हैं तो उसमें क्रोजन की, दीमक की दिक्कत रहती है, यहाँ इतनी दिक्कत कुछ नहीं रहती। एट एंड यही कहूँगा, अगर आपको चाहिए window, एक तो सिंपल डिज़ाइन उसका रखना हमें, दूसरा आपको जो कलर है वाइट ब्लैक यूज़ करना है, और अगर फ्रेम आप कहो कहोगे सस्ता भी और अच्छा भी दिखना चाहिए, japani चौखट या Aluminium के साथ चले जाओ तो बहुत अच्छी window आपकी दिखेगी। और एक चीज़ मत भूलना, window का साइज़ हमेशा बड़ा रखो, बीच की window बड़ी रखो, साइड की छोटी window रखो, और बीच की जो ग्रिल है जितनी ज़्यादा कम हो सके उतनी कम करो, डिज़ाइन सिंपल रखो, वर्टिकल रखो, सिक्योरिटी को साथ में लेके चलो तो आपका घर बहुत अच्छा दिखेगा। मेरे ख्याल में आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको अपने घर के लिए कौन सी window चूज़ करनी है। तो अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेंगी। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन दबा के रखना, और जो टॉपिक आप चाहते हो कि टॉपिक नया आए कुछ, कमेंट करना, दूसरे दिन वही टॉपिक आपको फ्री में मिल जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको सबको बता दूं, अगर कोई आप घर का Consultation करवाना चाहते हो, इंटीरियर का आइडियाज़ लेने चाहते हो, तो ये फ़ोन नंबर है सामने और फीस आप सामने देख रहे हो, थोड़ी सी फ़ी रखी है, आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। Thank you guys.